नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel exam idea पे। दोस्तों, मैंने अपने YouTube channel exam idea पे झारखंड की क्लासेस स्टार्ट कर दी है। इस पे पहले मैंने ऑलरेडी चार वीडियो बना रखा है, ये वीडियो नंबर फिफ्थ है। इसमें मैं आपको डिस्कस करूंगा गढ़वा डिस्ट्रिक्ट के बारे में। इस पे पहले मैंने गढ़वा डिस्ट्रिक्ट के पहले मैंने पलामू डिस्ट्रिक्ट और अनेक झारखंड के विविध और अनेक संस्था के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका है। तो अगर आप वो सब वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक डाल दूंगा और आप वहां से भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। अन्यथा आप exam Idea के प्लेलिस्ट में जाके भी झारखंड की अनेक वीडियो को आप देख सकते हैं। ओके, तो ये सब जो वीडियो है आपको झारखंड के अनेक प्रतियोगिता परीक्षा को क्रैक करने में मदद करेगी, जैसे Jharkhand sachivalaiya, Jharkhand police, Jharkhand टीचर बहाली व झारखंड वन रक्षी और झारखंड के अनेक इंटरमीडिएट स्तरीय एग्जामिनेशंस के लिए। ओके, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैंने हर बार की तरह, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और वीडियो को एक लाइक बटन जरूर प्रेस करें। ओके, ताकि हम भी मोटिवेट रहें और आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हमारे चैनल exam Idea के थ्रू से मिलते रहे। ओके, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको गढ़वा डिस्ट्रिक्ट के बारे में संक्षिप्त में बताता हूं, जो आपको एक प्रतियोगिता परीक्षा को क्रैक करने में काफ़ी मदद मिलेगा। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये गढ़वा डिस्ट्रिक्ट को जो है वो गढ़वा डिस्ट्रिक्ट को माँ गढ़देवी की नगरी के इस नाम से भी जाना जाता है। आप ध्यान रखिएगा, गढ़वा डिस्ट्रिक्ट गढ़देवी नगरी से भी फेमस है, उसका उपनाम जो है वो गढ़देवी नगरी है, जिसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को हुआ है। ओके, इसकी अवस्थिति की मैं बात करूं तो गढ़वा डिस्ट्रिक्ट है झारखंड में कहाँ स्थित है, तो झारखंड राज्य का उत्तरी पश्चिम जिला है ये। ओके, गढ़वा डिस्ट्रिक्ट जो है वो झारखंड के उत्तरी पश्चिमी में ये स्थित है। इसकी सीमाएं बात करूं कि इसकी जो सीमाएं हैं किस किस जिले से और किस राज्य से अवस्थित है, तो पूर्व में है वो पलामू जिला है और पश्चिम में उत्तर प्रदेश, उत्तर में बिहार और दक्षिण में छत्तीसगढ़ है। एक बार फिर मैं बता देता हूँ, गढ़वा जिला की जो सीमाएं हैं वो पूर्व में पलामू है, पश्चिम में उत्तर प्रदेश है, उत्तर में बिहार है और दक्षिण में छत्तीसगढ़ है। गढ़वा जिले के मुख्यालय की मैं बात करूं तो गढ़वा जिला के मुख्यालय जो है वो गढ़वा खुद है। ओके, समुद्र तल से अगर गढ़वा जिला की ऊंचाई की बात करूं तो समुद्र तल से बारह सौ फीट है। अगर मैं मीटर में बात करूं तो तीन सौ पैंसठ मीटर है समुद्र तल से इसकी ऊंचाई। कुल क्षेत्रफल की मैं बात करूं तो चार हजार चौवालीस वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या की बात करूं तो तेरह लाख बाईस हजार सात सौ चौरासी जनसंख्या है। याद रखिएगा, गढ़वा जिले की टोटल जनसंख्या तेरह लाख बाईस हजार सात सौ चौरासी है, जिसमें से पुरुषों की जनसंख्या है वो जो छह लाख तिरासी हजार पाँच सौ पचहत्तर है और महिलाओं की जनसंख्या जो है वो छह लाख उनचालीस हजार दो सौ नौ है।
फिर से मैं रिपीट कर देता हूं, कुल जनसंख्या तेरह लाख बाईस हजार सात सौ चौरासी, पुरुषों की जनसंख्या छह लाख तिरासी हजार तीन सात छह लाख तिरासी हजार पाँच सौ पचहत्तर और महिलाओं की जनसंख्या छह लाख उनचालीस हजार दो सौ नौ। जिसमें मैं नगरी की आबादी करूं तो नगर में जो जनसंख्या अवस्थित हैं, जो पलायन करते हैं, वो है उनहत्तर हजार छः सौ सत्तर, यानी कि टोटल जनसंख्या का तेरह लाख बाईस हजार सात सौ चौरासी में उनहत्तर हजार जो हैं वो नगर में, शहर में अवस्थित हैं और बाकी जितने भी हैं बारह लाख तिरपन हजार एक सौ चौदह वो ग्रामीण इलाके में आबादी अवस्थित हैं, यानी कि वहाँ वो अपना जीवन यापन करते हैं। अगर प्रतिशत की मैं बात करूं तो नगरीय आबादी जो है वो पाँच पॉइंट सत्ताईस प्रतिशत है। ओके, और अगर मैं ग्रामीण आबादी की मैं बात करूं तो चौरानवे प्रतिशत जो है वो ग्रामीण इलाके में अवस्थित हैं, यानी कि वहां वो निवास करते हैं। इसी तरह मैं अनुसूचित जनजाति की मैं बात करूं तो अनुसूचित जनजाति जो है वो दो लाख अंठावन हजार चौहत्तर है। एक बार फिर से मैं बात, बात कर दूं, अंठावन दो लाख अंठावन हजार चौहत्तर हैं। ओके, अगर इसी तरह प्रतिशत की मैं बात करूं तो पंद्रह प्रतिशत जो जनसंख्या है अनुसूचित जनजाति के, वो अनुसूचित जनजाति के पंद्रह प्रतिशत जनसंख्या है। अनुसूचित जाति की मैं बात करूं तो अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या है वो तीन लाख उन्नीस हजार नौ सौ छियालीस है। जो प्रतिशत की मैं बात करूं तो चौबीस प्रतिशत है। ओके, कितने? चौबीस प्रतिशत हैं जो जनसंख्या वो आपकी कुल अनुसूचित जाति के हैं। अगर मैं लिंगानुपात की मैं बात करूं तो लिंगानुपात जो है वो नौ सौ पैंतीस है, यानी कि प्रत्येक एक हजार पुरुष पे नौ सौ पैंतीस महिला गढ़वा डिस्ट्रिक्ट में निवास करती हैं। ओके, लिंगानुपात की मैं बात कर दिया। अब मैं बाल लिंगानुपात की मैं बात करता हूं तो यानी कि बाल यानी कि जिसकी उम्र जो है वो चौदह साल से नीचे है, उसमें से लिंगानुपात जो है वो नौ सौ साठ है। ओके, और जनसंख्या घनत्व की मैं बात करूं तो गढ़वा डिस्ट्रिक्ट में जनसंख्या घनत्व जो है वो तीन सौ तेईस है व्यक्ति पर किलोमीटर स्क्वायर पे, यानी कि एक किलोमीटर स्क्वायर पे जनसंख्या तीन सौ तेईस निवास करते हैं। कुछ मैं आगे मैं बात करूं साक्षरता की, तो इसकी जो साक्षरता है वो साठ पॉइंट तैंतीस प्रतिशत है। गढ़वा डिस्ट्रिक्ट की टोटल साक्षरता जो है वो साठ प्रतिशत पॉइंट तैंतीस है। ओके, अगर जिसमें से अगर महिला की मैं बात करूं महिला साक्षरता की तो संतावन पॉइंट अंठावन प्रतिशत है और पुरुष साक्षरता की मैं बात करूं तो बहत्तर पॉइंट उन्नीस प्रतिशत है। ओके, मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं, साक्षरता की मैं बात करूं तो साठ पॉइंट तैंतीस प्रतिशत जो साक्षरता है, जिसमें बहत्तर पॉइंट उन्नीस प्रतिशत जो है वो पुरुषों की साक्षरता है और सैंतालीस पॉइंट अंठावन प्रतिशत है वो जो महिला की साक्षरता है।
ओके, मैं अनुमंडलों की संख्या में बात करूं, अनुमंडल क्योंकि आपको बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कौन से डिस्ट्रिक्ट में कितने अनुमंडल हैं, तो इसमें जो तीन अनुमंडल हैं और कौन कौन है वो भी आपको ध्यान रखना है। एक गढ़वा है, एक नगर उटारी और एक रंका है। ओके, अनुमंडलों की संख्या गढ़वा डिस्ट्रिक्ट में तीन है। पहला है गढ़वा, दूसरा नगर उटारी और तीसरा रंका। जिले के निर्माण के समय प्रखंडों की संख्या कितनी थी? आठ थी। अभी वर्तमान समय में प्रखंडों की संख्या बढ़ के बीस हो गई है। ओके, ये भी चीज आपको ध्यान रखना है कि उस समय जो थी वो आठ थी और अभी आपको बीस हो गई है। कौन कौन हो गई वो आपको याद नहीं रखना है, आपको इतना याद रखना है कि वर्तमान समय में बीस है और जिस टाइम राइज बना था उन्नीस सौ इक्यानवे में, उस समय उसकी जनसंख्या जो थी वो आठ थी प्रखंडों की संख्या। ओके, आगे मैं बात करूं विधानसभा क्षेत्र भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, लोकसभा संसदीय क्षेत्र भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और आपको प्रमुख हो जाती है इसकी नदियां और धार्मिक स्थलें। ओके, तो विधानसभा क्षेत्र जो है वो कौन कौन है वो भी आपको याद रखना है और कितने हैं ये भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो झारखंड के गढ़वा डिस्ट्रिक्ट में जो विधानसभा क्षेत्र है उसमें दो है, एक गढ़वा और एक भवनाथपुर। ये भी आपको याद रखना है, गढ़वा और एक भवनाथपुर इसकी विधानसभा क्षेत्र है। और लोकसभा संसदीय क्षेत्र है जो वो सिर्फ एक है, वो पलामू है। ओके, प्रमुख नदियां की मैं बात करूं तो कन्हर है, सोन है, तलहे है, सरसतिया है, दानरो है, अनराज है और बलैती है और बिरहा, बाइक, पाकी और सुखलदरी है। ओके, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसको एक बार पढ़ लेना है, आपको कंठस्थ ऐसे ही याद हो जाएगा। वीडियो आप बार बार देखें, आपको इसे रटने की ज़रूरत नहीं है, एक बार नहीं चार बार पांच बार वीडियो देखें, आपको सारी चीज़ें कंठस्थ देख के वीडियो देख के ही हो जाएगा। ओके, आगे मैं बात करूं ऐतिहासिक स्मारक जो है वो है रंका राजभवन। आप याद रखिएगा विधानसभा क्षेत्र जो है वो गढ़वा भाव और भवनाथपुर है। लोकसभा संसदीय क्षेत्र है वो एक है। प्रमुख नदियां कन्हर, सोन और तलहे और सरास्तिया है। ये तीन चार जो है आपको याद रखना है क्योंकि ये सब इंपॉर्टेंट नदियां हैं। ऐतिहासिक ऐतिहासिक जो स्मारक है वो रंका राजभवन है और प्रमुख जो धार्मिक स्थल है वो सबसे इंपॉर्टेंट है बाबा बंसीधर मंदिर। Okay, very very important, Baba Bansidhar मंदिर जो है वो आपको गढ़वा में है, आपको इसे याद रखना ही है। बहुत बार एग्जामिनेशंस में डायरेक्ट पूछ देता है कि बाबा बंसीधर मंदिर कौन से जिले में है, तो इसका सही ऑप्शन जो होगा वो आपको गढ़वा होगा। राजा पहाड़ी का शिव मंदिर, गढ़देवी, जिसे मैंने बताया कि गढ़वा को गढ़देवी का भी नगरी बोला जाता है, तो ये भी आपको इंपॉर्टेंट हो जाता है।
ओके, तो और आगे आपको ये सब इंपॉर्टेंट उतनी नहीं है, लेकिन आपको ये इंपॉर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बाबा बंशीधर मंदिर और गढ़देवी का मंदिर, दो इंपॉर्टेंट आपको बहुत है। ओके, मैं पर्यटन स्थल की मैं बात करूं तो पर्यटन स्थल जो है वो सतबेनी झरना है, अनराज डैम हो, ये सब इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, मैं प्रमुख जनजाति की भी बात करूं तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो जनजाति है वो उरांव, कोरबा और चेरो है, वो गढ़वा में निवास करते हैं। तो आपको याद रखना है उरांव, कोरबा और चेरो जो है जनजाति वो गढ़वा डिस्ट्रिक्ट में निवास करते हैं। प्रमुख उद्योग की मैं बात करूं तो लाह उद्योग गढ़वा में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, लाह एक तो खूंटी में और एक गढ़वा में लाह उद्योग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन बार बार पूछता है कि लाह राज्य किसे कहा जाता है, जो लाह जो राज्य है वो झारखंड को, और उसमें से कौन सा डिस्ट्रिक्ट, तो खूंटी को बोला जाता है। लेकिन प्रमुख उद्योग आपको गढ़वा में भी देखने को मिलेगा, चक-, चमड़ा का भी मिलेगा, कत्था का भी मिलेगा, रेशम, बीड़ी, और आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि गढ़वा में आपको बीड़ी के उद्योग भी मिलेगा। ओके, तो ये तीन चार चीज़ हैं जो आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने वाले प्रमुख आंदोलनकारी ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, प्रमुख व्यक्ति भी ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, तो मैं आगे मैं बात करूं इसकी, तो आपके मैं बात करूं इससे पहले बढ़ने से पहले मैं आपको गढ़वा के बारे में कुछ और जानकारी आपको दे देता हूं। देखिए, माँ गढ़देवी का मंदिर जो है वो जिला मुख्यालय में स्थित है। जिला मुख्यालय कहाँ है? गढ़वा में है, तो गढ़वा में ही स्थित है। इस मंदिर को उन्नीस सौ छब्बन, छब्बीस ईस्वी में काफी विख्यात यानी कि जो ख्याति थी मिली थी, जब गढ़वा गढ़ के राजा निरसंतान ठाकुर अमरदयाल सिंह के पुत्र प्राप्ति की मन्नत पूरी हुई थी। तो उस टाइम जो, जो गढ़देवी की मंदिर है वो उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में काफ़ी विख्यात हुई थी, यानी कि काफ़ी सुर्खियों में थी। गढ़वा जिले झारखंड राज्य का एकमात्र ऐसा जिला है जो तीन राज्यों यानी कि उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़ से सीमा संपर्क करती है। यानी कि गढ़वा जिले हैं जो वो तीन राज्य से सीमा बनाती है। गढ़वा जिला झारखंड का सबसे उत्तरी भाग में है, यानी कि सबसे उत्तर की मैं बात करूं तो गढ़वा डिस्ट्रिक्ट ही है। ओके, तो, तो ये सब जो क्वेश्चंस है मैं आपको आगे नीचे लगाने की कोशिश करूंगा। ये आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है जो जितना मैंने भी पढ़ाया उस पर आपके ये रिलेटेड क्वेश्चंस है। आशा करूंगा कि आप अपने से खुद से इसे लगाइएगा और देखिएगा आपको बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो आपको इसी में से नजर आने वाला है। तो वीडियो अगर अच्छी लगती है तो इसे जरूर लाइक कीजिएगा और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा ताकि वो भी अपनी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी अच्छे ढंग से कर सके। ओके, तो देखिए मैं आपको अभी एमसीक्यू क्वेश्चन लगाता हूं और बताता हूं। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है, गढ़वा जिले किस जिले से अलग होकर नए जिले के रूप में अवस्थित हुआ है? तो आपको बताना है कि गढ़वा जिला है वो किस जिले से अलग होकर। तो इसमें आप देखते होंगे मैंने बहुत बार चर्चा किया पलामू, पलामू, पलामू। तो आपको एक चीज़ तो ध्यान रखना है कि गढ़वा जिला का जो अस्तित्व आया है वो पलामू जिला से अलग होकर आया है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पलामू जिला। ओके, नेक्स्ट मैं बात करूं गढ़वा जिले की स्थापना कब हुई है, तो गढ़वा जिला की स्थापना आपको मैंने पहले ही बताया है और फर्स्ट में ही बताया है कि गढ़वा जिला की जो स्थापना है उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई है। ओके, उन्नीस सौ इक्यानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, गढ़वा जिले का मुख्यालय कहाँ है? तो ये भी मैंने आपको वीडियो में ही बताया है कि गढ़वा जिले का मुख्यालय जो है वो गढ़वा में ही है। गढ़वा जिले का क्षेत्रफल कितना है, ये भी आपको वीडियो में ही मैंने बताया है कि गढ़वा जिले का जो क्षेत्रफल है चार हजार चौवालीस किलोमीटर स्क्वायर है। ओके, चार हजार चौवालीस किलोमीटर स्क्वायर। ओके, तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का मैं बात करूं, फिफ्थ क्वेश्चन नंबर, गढ़वा जिले में कितने अनुमंडल हैं? ये भी मैंने बताया है कि गढ़वा जिले में तीन अनुमंडल हैं। ओके, गढ़वा जिले में तीन अनुमंडल है। ये सब भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कौन कौन रखना है आपको ये भी आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सिक्स नंबर है वो, जिला निर्माण के समय गढ़वा जिले में प्रखंडों की संख्या कितनी थी? तो उस टाइम में जो थी वो टोटल आठ थी और अभी कितनी है, तो अभी वर्तमान में टोटल बीस है। देखिए मैंने जितना पढ़ाया है आपको उसी का ये एमसी क्वेश्चन है। तो आप देखिए आपको कंसेप्ट समझ जाने के बाद एमसीक्यू क्वेश्चन में किसी तरह भी क्वेश्चन दे आपको बनाने में काफ़ी आसानी हो जाती है। तो मैंने जितना पढ़ाया वो आपके लिए सफिशियंट है। आप वीडियो एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, चार बार, पांच बार जितना आपको हो सके रिपीट कीजिए ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छा से समझ में आए और आप एमसीक्यू क्वेश्चंस को अच्छा से बना पाएँ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं एट नंबर क्वेश्चंस, तो गढ़वा जिले की कुल आबादी कितनी है? तो मैंने बताया तेरह लाख है। तेरह लाख कहाँ है? फर्स्ट में है। तो तेरह लाख बाईस हजार सात सौ चौरासी जो है वो गढ़वा जिले की कुल जनसंख्या है। साक्षरता रेट कितनी है? तो साठ पॉइंट तैंतीस प्रतिशत है वो गढ़वा जिले की वो आपकी साक्षरता रेट है।
ओके, तो नेक्स्ट मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर टेन, तो क्वेश्चन नंबर जो टेन है वो है गढ़वा जिले की जनसंख्या का घनत्व कितनी है। तो गढ़वा जिले की जनसंख्या का घनत्व जो है वो तीन सौ तेईस है। ये सारी चीज़ एमसीक्यू क्वेश्चंस की मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको बताया है। अगर आप वीडियो अच्छे से देखे होंगे तो एमसीक्यू लगाने में आपको कोई तकलीफ हमको नहीं लगता है कि होगी आपको। ओके, क्योंकि वहां अगर समझे हैं तो यहाँ आपको चीज़ें रटना नहीं है, आपको बताना है, क्योंकि आप वहां से पढ़े हैं, कॉन्सेप्ट लिए हैं, तो आपको एमसीक्यू बनाने में और आसानी होगी और यह चीज़ आपके माइंड में बहुत ज़्यादा दिन तक रहने वाला है। इसलिए मैंने कोशिश करता हूं कि नीचे आपको एमसी क्वेश्चन भी आगे सम्मिलित करूं। ओके, इसलिए मैंने एमसीक्यू क्वेश्चन भी नीचे सम्मिलित करता हूं। ओके, तो चलिए आगे शुरू करता हूं और मैं आपको क्वेश्चन नंबर इलेवन सॉल्व करने की कोशिश करता हूं। गढ़वा जिले का लिंगानुपात कितना है? तो यहाँ लिंगानुपात मैंने दो बताया है, एक पुरुष का बताया है और एक बच्चे लोग का बताया है, यानी कि बाल लिंगानुपात। तो ये जो है वो आपको यानी कि वृषक बताना है। ओके, तो गढ़वा जिले में लिंगानुपात कितनी है, तो आपको बताना है कि गढ़वा जिले में कितना लिंगानुपात है। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो नौ सौ पैंतीस है। ओके, गढ़वा जिले में जिले का लिंगानुपात जो है वो नौ सौ पैंतीस है। सोन नदी झारखंड के किस जिले में है? मैंने बताया तीन नदी मैंने बताया, वो आपको याद रखना है। तो उसमें से एक मैंने सोन नदी भी बताया है। तो झारखंड में सोन नदी जो देखिए इंपॉर्टेंट मैंने बताया था तीन, वो तीन में से आपको सोन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आपको गढ़वा जिले में अवस्थित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं बारह क्वेश्चन नंबर की, तो बारह क्वेश्चन जो है झारखंड के उत्तरी पश्चिमी भाग में कौन सा जिला है? तो देखिए मैंने पहले बताया कि झारखंड में जो उत्तरी पश्चिम में है वो गढ़वा जिला ही है। ओके, कौन से जिले हैं? गढ़वा जिला ही है। ओके, तो आपको ये सब चीज कंसेप्ट में पहले ही बता दिया है, तो आपको नहीं लगता है कि एमसीक्यू बनाने में कोई दिक्कत आती होगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं फोर्टीन्थ के क्वेश्चंस की, तो फोर्टीन्थ क्वेश्चन जो है गढ़वा जिले के किस नगर का नाम बदलकर वंशीधर नगर रख दिया गया है? तो जिसे मैंने बताया कि वंशीधर नगर जो वंशीधर मंदिर है वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसके अनुसार से आपका ये क्वेश्चंस भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो गढ़वा जिले के किस नगर का नाम बदलकर वंशीधर नगर रख दिया गया है? तो इसका जो नाम बदल दिया गया है वो नगर उटारी का। देखिए ये क्वेश्चन मैंने नहीं बताया, लेकिन इससे एमसीक्यू क्वेश्चन में दे दिया गया है, तो आपको जो चीज़ वहाँ कंसेप्ट में नहीं बताया है वो आपको यहाँ भी देखने को मिलेगा। तो इस तरह से आपको दोनों दो बेनिफिट मिल रहा है। ओके, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी है कि गढ़वा जिले के किस नगर का नाम बदलकर वंशीधर मंदिर वंशीधर नगर रख दिया गया है। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी नगर उटारी। गढ़वा जिला का भाषा का सब गढ़वा जिला गढ़वा जो है किस भाषा का शब्द है? गढ़वा जो है वो किस भाषा का शब्द है? तो ये भी मैंने नहीं बताया है। तो गढ़वा का वास्तविक जो भाषा है वो मराठी है। क्या है? मराठी है। गढ़वा जिला, गढ़वा जिला का जो भाषा है यानी कि गढ़वा जिला, गढ़वा जो है शब्द वो मराठी भाषा से लिया गया है। ओके, गढ़वा जिले में प्रमुख जनजाति कौन कौन है? मैंने तीन बताया है, उरांव, कोरवा और एक चेरो। तो ये उपरोक्त सही तीनों होगा। ओके, उपरोक्त सभी। गढ़वा जिला के तीन जनजाति काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं, गढ़वा जिला का यानी झारखंड का एकमात्र जिला कौन सा है जो तीन राज्य यानी कि उत्तर प्रदेश, बिहार और छत्तीसगढ़ से स्पर्श करता है, यानी कि तीनों से शेयर करती है अपनी बाउंड्री। तो आप जैसे मैंने पहले बताया कि ये उत्तर प्रदेश, बिहार और छत्तीसगढ़ से ये अपनी सीमा शेयर करता है। तो ये जिला जो है वो आपकी गढ़वा है। Option number C is the right है। ओके, तो ये हुई आपकी सत्रह जो एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत मजा आई होगी बनाने में, और अगर आप वीडियो अच्छी तरह से देखे हैं तो आपको, हमको नहीं लगता है कि किसी तरह की परेशानी इस सब एमसीक्यू में हुई होगी। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही था। फिर मिलते हैं कोई अलग वीडियो में। मैं अगला डिस्ट्रिक्ट के बारे में चर्चा करूंगा, जो चैप्टर होगा वो लातेहार होगा। नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो लातेहार होगा, वीडियो नंबर सिक्स। ओके, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो दन दनादन लाइक का बटन जरूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा कि मेरी क्या इसमें कुछ गलती रह गई जो मुझे और इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। ओके, मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूँ, आपको क्वेश्चंस आपको बताना है वो भी कमेंट सेक्शन में। ओके, आपको मैं बताता हूँ, जैसे मैंने पलामू डिस्ट्रिक्ट पहले भी बताया है तो मैं पलामू डिस्ट्रिक्ट के बारे में पूछता हूँ। ओके, आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। पलामू जिले की जनसंख्या घनत्व कितनी है? ये आपका स्टार्स क्वेश्चन है। ओके, आज का क्वेश्चन है पलामू जिले की जनसंख्या कितनी है? पलामू जिले की जनसंख्या घनत्व कितनी है? क्वेश्चंस मैं फिर रिपीट करता हूं, पलामू जिले की जनसंख्या घनत्व कितनी है, आपको ये कमेंट सेक्शन में लिखना है। अगर वीडियो आप वो देखे होंगे तो आपको याद होगा। ओके, तो चलिए इस वीडियो में इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।